वाड नम्मर 31 से पारसद परत्यासी जीतनी देवी के समर्थन में एकजूट हुए लोग नगडिगम चुनाओं की तारिक जैसे जैसे नजदिक आ रही है वैसे ही सभी परत्यासी अपने अपने वाड एवं छेतर में जनता को वोटरों को एकजूट करने में लगे हुए है वही लोग भी अपने अपने परत्यासी को चुनने के लिए एकजूट हो रहे हैं इसी क्रम में राम भाग वाड नमर 31 से प्रत्यासी समासिवी रंजी चोधरी की माँ जीतनी देवी के समर्तन में लोगों के द्वारा एक बैठक का योजन किया गया इसमें सैकरों की संख्या में नौजवान महिलाएं ये वों अन्य लोग मौझूद रहें बैठक के दोरान सभी लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया देते वे कहा कि वाड नमर 31 से जीतनी देवी को विजाई बनाने के लिए हम लोग एक जूट हुए हैं लोगों को उमीद है कि वाड नमर 31 से जितनी देवी के पारसाद बनने के बाद वाड का विकास समुचित हो पाएगा लाल मोहन भाई हमारा भाई है और समाज का भाई है और समाज का वो बेका है उनका हक भी बनता है जन्मजाब कि इस समाज में उन्होंने अपना बच्पन से जवाने और बुढ़ापे के ओर चल रहे हैं तो हमरा दाई तो बनता है कि उनको हम लोग सभी कोई एक मत से उनका जयजय कार करते हुए सभी कोई बोटे मोहरमा रहें लेकिन 31 वाड के हमको पुरने विश्वास है कि हर महला जैती यह संकल पुले कि हम जिस गली में हैं लेकिन जिस गली में है उस गली तो जरूर का भंदा है कि ये हमारे काम का बंदा है, इन पे हम बाद में भी दवाव डाल सकते हैं, कि आपको ये कम करना होगा, लेकिन दूसरे एक पास को हम जा नहीं सकते हैं, क्योंकि ये हमारे बीच में हैं, तो इसलिए सभी कोई एक साथ हम लोग उनका सहमती से योगदान दें. जनता को ये कहना चाहेंगे, आप हम भारी मत उसे विजय बनादें, कौन चुरावल नर्रेपर्टिया से कहना होगा, मेरी मा जितनी देवी, काठ लकडि गारी चाप है, जिसको बैल गारी पहले बोल देते, काठ गारी चाप, काठ गारी चाप, जनता का कितना समर्थन में लि अपि आप्रम आदू है, क्या चाहिए ही, का पारी मत ब्राज्ज इंता कि लोगों को आप से कितनी उमीच्य, अगर आप गीदेए तो अपने वार्ट के लिए क्या करेंगे, लोगों प्रों रहे में हविए ह।